नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक पर्यटक के तौर पर दिल्ली आते हैं तो ऐसा हो नहीं सकता कि आप मुझसे मिले बगैर रह सकते हैं। मैं यानी लाल किला। हाल ही में किसानों की ट्रैक्टर रैली के दौरान कुछ शरारती तत्वों ने मेरे सीने पर चढ़कर जो कुछ किया, उससे दिल बहुत दुखी हो गया। हालांकि बीते करीब 400 सालों के दौरान मैं वैभव और पतन के इतने दौर से गुजर चुका हूं कि इसे भी एक दुर्भाग्यशाली पल की हिमाकत समझकर भूल जाना चाहूँगा। मेरी कहानी शुरू होती है मुगल खानदान के सबसे वैभवशाली बादशाह शाहजहां से। मेरे बारे में उन्हें पहला विचार तब आया था जब उन्होंने अपनी राजधानी आगरा से बदलकर दिल्ली ले जाने का तय किया। वह साल सोलह सौ अड़तीस का कोई माह रहा होगा जब दिल्ली में यमुना नदी के किनारे लाल पत्थरों से मेरे निर्माण की रूपरेखा बनी। मुझे बनकर तैयार होने में लगभग एक दशक का वक्त लग गया, जो लाजिमी भी था। मैं हूँ ही इतना विशालकाय, करीब बानवे एकड़ क्षेत्र में फैला। उस जमाने में दुनिया के सबसे समृद्ध बादशाह शाहजहां से रिश्ता बनाने के लिए कितने ही विदेशी राजदूतों को मैंने बादशाह का सजदा करते हुए देखा। मैंने शाहजहां के बेटों दारा शिकोह, शुजा, मुराद और औरंगजेब को जवान होते देखा और कई साल बाद यह भी कि औरंगजेब ने किस तरह से अपने भाइयों के खून पर कदम रखकर गद्दी हथियाई। मुझे याद है वह क्रूर वक्त जब औरंगजेब ने अपने पिता शाहजहां से शाही खजाना हासिल करने के लिए मेरी पूरी जल प्रदाय व्यवस्था ही बंद कर दी थी। तब शाहजहां ने औरंगजेब को खत में लिखा था, पिसतु अजब मुसलमानी, बपिदरे जिंदा आप तरसानी। आफरी बाद हिंदवान सत बार, मैं देहदा पिदरे मुर्दारावा दायम आब। बेटा तू अजीब मुसलमान है कि जीवित पिता को पानी के लिए तरसा रहा है। प्रशंसनीय है वे हिंदू जो अपने मृत पूर्वजों को भी पानी देते हैं। शाहजहां का यह अजब मुसलमान बेटा सोलह सौ अट्ठावन में लाल किले के तख्ते ताउस पर बैठा और फिर उसके शासन के पचास साल इस मुल्क के लिए जिल्लत भरे रहे। सोलह सौ छियासठ में राजा जयसिंह के साथ औरंगजेब से मुलाकात के लिए आए शिवाजी को दरबार में अपमान का घूंट पीना पड़ा था। लेकिन इस अपमान के बाद मराठों ने मुगल बादशाहों को चैन न लेने दिया। तब दक्षिण से मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ अपने जवान बेटे बाजीराव के साथ दिल्ली आए थे। तब मुझे यह गुमान भी नहीं था कि अगली सदी में दक्षिण के मराठे मेरे भाग्य की नई इबारत लिखेंगे। लेकिन अगली सदी आने में अभी काफ़ी वक्त था। अभी तो मेरे प्रभामंडल के धूमिल होने के दिन थे। ईरान के आक्रांता नादिर शाह ने दिल्ली की सड़कों पर जो कत्लेआम किया, उसे भी देखने का दुर्भाग्य मेरी इन आंखों को मिला। यह बात सत्रह सौ उनतालीस की है जब बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला का शासन था। उसी दौरान नादिर शाह ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया। एक झगड़े में कुछ ईरानी सिपाही क्या मारे गए। नादिर शाह ने दूसरे दिन ही दिल्ली में कत्लेआम का हुक्म दे दिया जो आठ घंटे चला, जिसमें दिल्ली के करीब तीस हजार नागरिक मारे गए। नादिर शाह ने खजाने से मोती, हीरे, जवाहरात और प्रसिद्ध तख्ते ताउस पर तो कब्जा किया ही, दिल्ली छोड़ते समय दस करोड़ रुपए भी ले गया। इसके बाद के पंद्रह साल बेहद तंगी में गुजरे। मैंने सुल्तान आलमगीर द्वितीय को लकड़ी के सिंहासन पर बैठा देखा, क्योंकि बादशाह की आय आना बंद हो गई थी और प्रशासन ठप था। सत्रह सौ इकसठ की पानीपत की लड़ाई में जब अफगान अहमद शाह अब्दाली जीता तो उसने न सिर्फ मेरी सारी दौलत हड़प ली बल्कि हरम की महिलाओं को भी अपने कब्जे में ले लिया। पानीपत की इस हार के दस साल बाद मैंने एक चमत्कारी मंजर देखा। मुगल बादशाह शाह आलम ने अपनी रक्षा की खातिर सत्रह सौ चौरासी में मराठा सरदार महादजी सिंधिया को अपना वकील मुतलक बना दिया।
यानी कालचक्र अब उल्टा घूम गया था और साल सोलह में हुए शिवाजी के अपमान का बदला ले लिया गया। और फिर मैंने अंग्रेजों की बढ़ती हुई ताकत को भी देखा। 1806 में नामात्र के मुगल बादशाह अकबर शाह द्वितीय की सल्तनत सिर्फ मुझ लाल किले तक सीमित हो गई। यह सिलसिला अठारह में उसकी मौत तक चला। उसके उत्तराधिकारी बहादुर शाह द्वितीय के वक्त शाही परिवार की गुजर बसर अंग्रेजों से मिली पेंशन से मुश्किल से चलती थी। अब शाही रौनक की जगह शेरो शायरी ने ले ली थी, जिनमें उर्दू के मशहूर शायर असदुल्ला खां, गालिब, मोमिन और शेख इब्राहिम ज़ौक शिरकत करते थे। उनकी आला शायरी पर मैं भी कई बार वाह वाह किए बगैर ना रह सका। लेकिन यह भी तब खत्म हो गया जब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल होने के कारण अंग्रेजों ने बहादुर शाह को बंदी बना लिया। मेरे सामने ही बादशाह पर मुकदमा चला। उन्हें देश निकाले की सजा दी गई। मुझसे विदा होकर अपनी बीवी, दो बेटों और एक बहू के साथ रंगून जाना पड़ा और कुछ साल बाद वहीं उनकी मौत हुई। 1945-46 में आज़ाद हिंद फौज के देशभक्त सेनानियों पर देशद्रोह का मुकदमा भी मेरे सामने ही चला। इस मुकदमे के खिलाफ देशभर में हुई तीखी प्रतिक्रिया भी मैंने सुनी। और फिर आया वह ऐतिहासिक पल जब मेरे ऐतिहासिक ललाट पर एक नया तिलक लगा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश की आज़ादी का। मेरी प्राचीर से स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री पम जवाहरलाल नेहरू का भाषण, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमने नियति के साथ एक समझौता किया था, सुनने का भी सौभाग्य मिला। तो दोस्तों, ये थी लाल किले की जानकारी जो आपको लाल किले की खुद की जुबानी सुनाया गया, जो सुनकर आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना।
इसी प्रकार की और भी जानकारी पाने के लिए हमारे YouTube channel hindgkxam को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें। धन्यवाद।